तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy के कुछ कमाल के हिडन फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों। ये हिडन फीचर आपको कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, आपको कुछ हिडन फीचर बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको बताऊंगा कैसे आप यहाँ पर अपने मोबाइल, जैसे आप सैमसंग में आप देखते हैं वहां पर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है स्लो चलने की, तो आपको मैं एक सेटिंग बताऊंगा जिसको आप वहां से हटा देंगे तो आपका मोबाइल वहां पर थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ जाएंगे, आपको यहाँ जाना है एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे। ये जो मैं बताने वाला हूँ आपको one U I four point zero update होने के बाद आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप, उसके बाद आपको जाना है यहाँ पर विजुअल इनहांस में। विजुअल इनहांस में जाएंगे तो आप तो ये आपको ऑप्शन मिलेगा रिमूव एनिमेशन का, तो आपको उसको क्लिक करके इनेबल कर लेना है। अब क्या होगा, आपका मोबाइल आप देखेंगे पहले से थोड़ा सा इंप्रूव हो गया, आपको दिख रहा होगा पहले कैसा चल रहा था और अब कैसा चल रहा है। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर है। अगर इसके बाद भी आपका मोबाइल थोड़ा और स्लो चल रहा है, उसको और आपको तेज करना है, तो आपको वापस जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना होगा अबाउट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद आपको जाना होगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद आपको यहाँ पर बिल्डिंग नंबर पे आपको सेवन टाइम क्लिक करना होगा और आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना होगा। डेवलपर ऑप्शन इनेबल करने के बाद आपको बैक आएंगे, यहाँ जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा एनिमेशन का, आपको उसको वहाँ पर 0.5 पे सेट कर देना है। ये आपको मिलेंगे यहाँ पर, नीचे की तरफ आएंगे आपको मिल जाएंगे एनिमेशन का ऑप्शन। आपको यहाँ पर उसको ऑफ कर देना है या फिर 0.5 पे सेट कर देना है। मैंने यहाँ पर इसको ऑफ करके रखे थे, थे इसलिए ऑटोमेटिक ऑफ पे आ गए। बाय डिफॉल्ट ये 1 में होते हैं, तो आपको इनको 0.5 पे या फिर ऑफ कर लेना है। और उसके बाद जब आप अपना मोबाइल यूज़ करेंगे तो वहाँ पर पहले से ज़्यादा फास्ट आपका चलने लगा होगा। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड बताने वाला हूँ वो ये है, आप देखेंगे दोस्तों अगर आप कोई वॉलपेपर लगाते हैं और पीछे का आपका एरिया पूरा ब्लर हो जाता है, या और कहीं भी आप ऐसा बहुत सारी ऐप्स में देखेंगे वो बैकग्राउंड ऑटोमेटिक ब्लर हो जाता है। अगर आप नहीं चाहते कि बैकग्राउंड ब्लर ना हो तो उसके लिए आपको वापस अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना है। सेटिंग में जाने के बाद एक्सेसिबिलिटी पे जाना है, विजिबिलिटी इनहांस में जाना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी एंड ब्लर का ऑप्शन। इससे क्या होगा, जो आपके विजिबल है वो आपको विजिबल होगा। कैसे आप देखेंगे, अब मैं ऊपर की तरफ करूंगा तो अब वो ब्लर नहीं होने वाला। आप देख रहे हैं वो ब्लर नहीं हो रहा है और नॉर्मली आप उसका यूज कर पा रहे हैं। दोस्तों उसके बाद जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है पावर की को लेकर। दोस्तों आप लोग क्या होता है, बहुत सारे लोग ये होते हैं पावर की होने के बाद पावर की को प्रेस करते हैं तो पर वहां पर स्विच ऑफ का ऑप्शन या बोल सकते हैं पावर ऑफ वाला मेन्यू नहीं आता है। वहां पर ये बिक्सबी का ऑप्शन आया था, पर बहुत लोग उसका यूज नहीं करते बिक्सबी का, उनको पावर ऑफ का ही मेन्यू चाहिए। तो उसके लिए मैं बता दूं आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, एडवांस फीचर पे जाना है। एडवांस फीचर पे जाना है, आपको जाना है साइड की पे। साइड की पे जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल रहा है प्रेस एंड होल्ड का ऑप्शन। यहाँ पर आपको उसको पावर ऑफ मेन्यू पे सेट कर देना है। अब क्या होगा, जब भी आप यहाँ पर दबाएंगे तो वो आपको पावर मेन्यू पे ही ले जाएगा, मतलब कि आपका नॉर्मल मेन्यू वापस आ गया। उसके बाद एक और ऑप्शन बता दूं इसी के अंदर, जब भी आप अपने मोबाइल के यहाँ पर उसको डबल बार प्रेस करते हैं तो बाय डिफॉल्ट कैमरा ऑन होता है, पर वो कोई काम का नहीं है, आप यहाँ से ऑन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक शॉर्टकट और लगा सकते हैं। वापस आपको यहीं साइड की वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर मिलेगा आपको डबल वेयर ऑप्शन, यहाँ पर आपको सेटिंग पे जाना है और यहाँ पर मैंने टॉर्च को सेट कर रखा है जो कि बहुत यूजफुल है, आपको भी उसको सेट कर लेना है। अब होगा क्या, जब भी मैं यहाँ डबल बार टैप करूंगा तो टॉर्च ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी और डबल बार टैप करूंगा तो ऑफ हो जाएगी। तो बहुत ही काम का ये वाला फीचर दिया गया है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का, वो है आप अपने नोटिफिकेशन पैनल को जब भी नीचे करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर मैंने यहाँ पर सेट कर रखा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर नोट आपको यहाँ पर भी ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने का ऑप्शन आ रहा है। पर अगर आप देखेंगे आपके पास ये ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, आपको यहाँ पर पूरा नीचे करना होता होगा तब आपको यहाँ पर ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलता होगा। तो ये ऑप्शन इनेबल करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है, यहाँ जाना है क्विक पैनल लेआउट में और यहाँ पर आपको शो ऑलवेज पे क्लिक कर देना है या फिर शो when, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपका यहाँ पर होगा। यहाँ पर क्या होता है, जब मैं यहाँ पर नीचे करूंगा आप देखेंगे यहाँ पर नहीं आ रहा है, तो आपको वहां पर उसको शो ऑफ शो ऑलवेज पे सेट कर देना है। तो आपको उसको यहाँ पर शो ऑलवेज पे सेट कर देंगे तो वो आपको हर जगह पर आपको मिल जाएगा ताकि आप क्विकली उसको एडजस्ट कर सकें। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट बताने वाला हूँ वो है वो है नोटिफिकेशन को लेकर। दोस्तों अपने पास बहुत सारी नोटिफिकेशन आती हैं, बट हम जल्दी जल्दी में उसको सारी नोटिफिकेशन को क्लियर कर देते हैं। कुछ नोटिफिकेशन हम उसको रीड नहीं कर पाते, या फिर बोल सकते हैं कुछ व्हाट्सएप पे लोग क्या करते हैं, वो नोटिफिकेशन भेजने के, आपको कोई मैसेज भेजने के आज वो डिलीट कर देते हैं और उनको आपको रीड करना हो तो आपको यहाँ पर एक कमाल का ऑप्शन दिया गया है। उसके लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग पे, यहाँ जाना होगा नोटिफिकेशन पे, नोटिफिकेशन पे जाने के बाद आपको जाना होगा एडवांस सेटिंग पे और यहाँ पर आपको मिलेगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन। आपको उसको इनेबल करना होगा। इनेबल करने के बाद जो भी आपकी नोटिफिकेशन होगी आप देखेंगे सारी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर सेम मिल जाएगी। लाइक व्हाट्सअप से रिलेटेड होगी तो आपको यहाँ पर अलग से टैग करके मिल रही है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी मैसेज होंगे यहाँ पर मिल जाएंगे। कोई डिलीट भी कर चुका होगा तो भी आपको यहाँ पर वो दिखा देगा। तो सारी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो ये फीचर भी बहुत कमाल का है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को लेके। अगर आप अपने मोबाइल में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑन करते हैं तो दिन भर अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन करके रखेंगे तो वहां पर बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करता है। तो उसके लिए यहाँ पर आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर जाएंगे सेटिंग पे, 4.0 अपडेट होने के बाद आपको वहाँ पर एक कमाल का ऑप्शन दिया गया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक अलग से ऑप्शन दिया गया है शो फॉर न्यू नोटिफिकेशन, मतलब कि जब आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन हो, जब आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं आई, तो ये वाला काम का फीचर है, इससे आपकी बैटरी काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी। तो ये फीचर भी काफ़ी हद तक दिया है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो है बैटरी को लेके। तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पर नीचे आपको device care, battery and device care वाले ऑप्शन पे। डिवाइस केयर पे जाने के बाद आपको जाना होगा यहाँ पर थ्री डॉट्स पे।
सॉरी, उसके लिए आपको जाना होगा बैटरी पे। बैटरी में जाने के बाद आपको नीचे जाना होगा यहाँ पर मोर बैटरी सेटिंग पे, और यहाँ पर आपको उसको सेट कर देना है प्रोटेक्ट बैटरी को ऑन। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल 85% से अबव चार्ज नहीं होगा। तो उससे क्या रहता है, ज़्यादा मोबाइल फुल चार्ज होता है तो वो भी बैटरी को इफेक्ट करता है। तो यहाँ पर मैक्सिमम 85% तक आपका मोबाइल चार्ज होगा। अगर आप नाइट में मोबाइल को चार्ज लगाते हैं तो इस फीचर को तो आप, आपको इनेबल करके रखना ही चाहिए। क्या होगा उससे कि 85 के ओवर वो चार्ज ही नहीं करेगा, तो ओवर, ओवर चार्ज की प्रॉब्लम वहाँ पर कोई बनती ही नहीं है। तो उससे आपकी मोबाइल की बैटरी काफ़ी हद तक सेफ होने वाली है। दोस्तों यही कुछ कमाल के मैंने हिडन फीचर बताया आपको Samsung Galaxy के। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।